जरणी लगाँ याज फाटम होने वाला है तो ऑगिन बहुत अच्छा तो नहीं लग रहा है वाले दो और दिन हम लुग रहने वाले हैं तो बहुत ही एक्साइटिंग होने वाल है क्या क्या करेंगे सारा चीज़ शेयर करेंगे आपके साथ तो चलते हैं जरने के लिए आगे बढ़ते हैं सब पैक्ट हो गया है अब नीचे जाते हैं बैक पैक करते हैं और निकलते हैं वंबला कैसे जगह जो मेरे लिए बहुत खास है और वहां जाकर मेरे बच्पन की कुछ यारे ताजा होने वाली है तो हम दोलो बहुत एक्साइटेट है मैं अए मेरे को भी देखना है कि यह कौंसे स्कूल में पड़ी थे कहा कहा जाती थे तो वह सब मेमोरीज ना इनके लिए जीतना स्पेशल में बहुत थे वहां वहां जाने के लिए तो कोई भी मैं बहुत इंद एक्साइटेट रहता मैं जहरी दिना भी नहीं है इखने को मिलें थो लेकिन उनके इत्साइट साथ मैं भी वो जाता हूं कि कहां कहां जाते थे कहां कौन से मार्केट में या फिर कौन सा स्कूल था या फिर कहां कोई स्पेशयल जगा ये सारे चीज़ एक्स्प्डोर करें गे तो हब साथ मिलकर इस बार ऑम द्रेश्व करने वाले हैं तो मजा आए 그러idad कर regular जल्ड़ पॉक्स 180 km का और अभी जो हमारा नेक्स्ट इमेडियेट टार्गेट है वो है सेला पास पहुचने का क्योंकि जैसा कि हमने पिछले विडियो में बताया था क्योंकि सेला पास आपको 12 बशें से पहले कवर करना रहता है और ये करने से बेटर रहता है तो हमारा टारगेट तो यहां कंस्ट्रक्शन चल रहे रोड का यहां हाइवे बनने वाला है और यहां देखिए एक वाटरफॉल की तरह है इस पार से उस पार तो यहां देखिए जो वाटरफॉल है यह पुरा जम चुका है पुरा आइस हो चुका है और हम पुर्च चुके हैं सेला लेक और हमें यहां तक पुर्चने में आज तीन घंटा जैसा लगा अभी बज़ रहे इलैवन फिफ्टीन वाव लास्ट टाइम हम लोग सेला पास जब क्रॉस कर रहे थे और सेला लेक क्रॉस कर रहे थे अपने आप लोगों को दिखाया भी होगा जिसनोंने नहीं दिखाया वो वीडियो जाके देखो तो उसमें हमने दिखाया था पूरा लेक जो है पानी बना हुआ तो कोई बर्फ नह तो इसी से पता चल रहा है विंटर आ गया चाहिद कुछ दिनों में स्नोफॉल भी होना शुरू हो जाएगा टेंपरेचर काफी ड्राप कर गया है और दीले दीले लेक बर्फ बनना शुरू हो गया है और बहुत थंड़ यहां विश्वास करो मतब आप इमेजिन नहीं कर पा तावांग जाने के टाइम पे ठंड हमें इतना ज्यादा नहीं लग रहा था जितना आज लग रहा है हमें तो शायद स्नोफॉल के वज़े से लग रहा इतना ज्यादा ठंड तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं यहां से कि रहा है तो पाल हो रहा है अच्छी खासी जोर से कि रास्ते में छोटे छोटे घंपरिया से पड़े वे इस तो रास्ते में यह देखी कितना बरबर स्टून के जैसा गिर रहे है और वो आर्मी का जो ट्रक है वो बहुत देर से आने की कोशिश कर रहे है पर स्लाइट कर जा रहे है नीचे की तरफ बहुत टाइम लगता है बड़े-बड़े गारी को उपर चड़ने के लिए जए म duy Чणा से लिए मेड़े बसामी शुली खाया आणे जादानी, लग मैं शुली, है लगा। ख्यथckt nagण चार बढ। ख्यक्वेड रखिक कि लग हम Ridge ख्यक lo तो नीचे देखें उस तरब दूप है और यहां पर बहुत जादा धंड है और फोगी भी है को अजय को अब इसाब़ाद है और फोगी तो पहले हम देख ते कुछ अला की नाजारा था आज कुछ अला की नाजारा है यहां तो यहां रुख जाते हैं और कुछ खापी लेते हैं मैं सुना ही दिया इटानगर नहीं सुना ही नहीं दे रहा है यहां से कितना दूर है इटानगर आपका मालो 594 चिलिम्टर तुम्हें सुगा जोड़ों का स्नुफॉल हो रहा है देखिये रोड़ पुरा देखिये यहां पर स्टून जैसा गिर रहा है बहुत जोड़ से हो रहा है और ठन भी बहुत ज्यादा लग रहे हैं तो अभी हम लोग जा रहे हैं होट वाट वाटर स्प्रिंग देखने चलिए देखते हैं क्या मिलता है ओ यह टेंपररी क्लोज है और वन मंद के बाद ही खुलेगा कुछ कॉंस्ट्रक्शन चल रहे है तो यहां पर लिखा है देखिये वाटर विद मेडिसिनल वैलूस तो इस पानी में नहाने से बहुत सारे फाइदे होते हैं तो इस बार तो नहीं हुआ बाद में कभी देखेंगे तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं और यहां से बामडिला का रोड बहुत ही बरिया है तो हम पहुच गहे हैं बामडिला और अभी बज रहे हैं चार और आजका राइट काफी एंजॉइंग था ठीक हैं क्योंकि पूरा का पूरा हिली एरियास में ही था मतुब सारे मांटेंस पास करके हैं था बिलीव मी था रहा है तो अभी हम थोड़ा निकल रहे हैं मारकेट की तरफ जा रहे हैं तो हम थोड़ा सा काम है वह काम करेंगी और फिर आपसे मिलेंगे जाते समय एक अंकल से मिलेते हम उनके लिए कुछ खरीदना है और कल एक अंकल के घर जाना है तो उन लोगों के देखते हैं क्या लेते हैं तो चलिए अभी निकलते हैं मारकेट की तरफ जाते हैं अंधेरा भी हो चुकाया ठाइड भी बर रहे है जादा लेट ने करते हुए निकलते हैं हम लोग अभी आपर मूवी देखेंगे अथा निकलते हैं और यह बाप अपरे इतना सुंदर हॉल कर दिया पहले तो था ही नहीं कुछ वाओ यार इतना सुंदर कर दिया पहले तो कुछ भी नहीं था यह सुने थे कि अभी और था पर छोटा सा ऐसा कुछ नहीं था तो बहुत सुंदर हो गया है खुबासु देर गया है दके चांस मिलते है कि नहीं तो देखे लेके मोगी तीकल में उसका ओल करने तरहे हैाँ कि इसका ओल करने हैं हाँ कॉल कारी तरहे हैं यहां पर मुल्टिप्लिक्स है तो यहां पर जाकर मोगी देखना ही का अलागी एक्सपरियेंस है अगर हमें बोला कि अगर वह हमें कॉल कर देंगे अगर पांच छे लोग हुए तो फिर तो ही फिर शो चलेगा साथ बजेगा शो अबने बोला हम लोग की अगर आफ्योग के अगर अफिर शो चलेगा तो हमें फोर कर देंगे तो हम आएंगे टिकेट ले लेंगी तब यहां हुआँस फिर होने का तो कोई डरी नहीं है वहां उस खाली होने का डर है तो चले करकी नहीं यह डिपेंड करता है आप पांच लोग को जुगाड करता है हमारे पास तीन तो हो जाएगा वह अंकल को लेकर और दो तीन कहां से लाएंगे लेट सी क्या होता है जैसे होगा आप लोगों पता चल जाएगा तो अभी उस अं झाली है हमारे उसके वが रखेंड करता है हमारे तो है हमारे की ताह मिते है जाएगा है जाए आप